आज का डिक्टेशन 110 शब्द प्रति मिनट है। इसका पीडीएफ हमारे Telegram group में मिल जाएगा आपको। हाँ यस स्टार्ट। स्वच्छता को लेकर बीते कुछ सालों से लोगों में जागरूकता आई है। इसे अभी और गति देने की आवश्यकता है। जो लोग इसे सरकारी अभियान मान रहे हैं, उन्हें मानसिकता बदलनी होगी। सरकार केवल योजना बना सकती है, उसे अमल में लाना हर नागरिक का कर्तव्य है। शहर और गाँव पहले जैसे गंदे हो नहीं रहते, लेकिन नियमित सफाई का अभाव है। स्वच्छता सर्वेक्षण में अव्वल स्थान पर पाने के लिए राजस्थान के कई बड़े शहरों में होड़ सी मची है। खासकर जयपुर, कोटा, जोधपुर, अजमेर, उदयपुर और अन्य शहरी निकाय इन दिनों स्वच्छता को लेकर विशेष अभियान चला रहे हैं। लेकिन सर्वेक्षण में चयन ही लक्ष्य नहीं होना चाहिए। पूरे साल हमारा देश स्वच्छ रहे, सफाई के लिए पर्याप्त संसाधन मुहैया हो, सफाई कर्मचारियों की पर्याप्त संख्या रहे, कचरा संग्रहण के साथ साथ निस्तारण की बेहतर व्यवस्था हो, साथ में आमजन की भागीदारी भी रहे, तभी जाकर स्वच्छता अभियान कामयाब होगा। इसके दूरगामी लाभ भी मिल सकेंगे। पैरा। स्वच्छता सर्वेक्षण टीम को ऊपरी सफाई की बजाय भीतर की झांकना होगा। कई जगह कचरा डिब्बों ठसाठस, नाले कीचड़ में धंसे पड़े हैं। जो लोग स्वच्छता अभियान को सरकारी मान रहे हैं, वे हकीकत से दूर हैं। स्वच्छता सबसे पहले हमें घर पर रखनी होगी, उसके बाद गली मोहल्लों, व्यावसायिक संस्थानों और कार्यालयों पर सफाई को महत्व देना होगा। स्वच्छता और सेहत के बीच गहरा नाता है, इस मर्म को समझना होगा। गंदगी के लिए हम सरकार और प्रशासन को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, काफ़ी हद तक जनता की भी जवाबदेही है। बाजारों में फुटपाथ और नालों पर लोगों के कब्जे हैं। ऐसे में नालों की नियमित सफाई नहीं हो पा रही है। केवल बारिश के समय इनकी सुध ली जाती है। यदि साल में तीन चार बार छोटे बड़े नालों की सफाई होती रहे तो स्वच्छता अभियान की असली मंशा पूरी हो सकेगी, लेकिन जन भागीदारी जरूरी है। स्वच्छता अभियान को जन आंदोलन बनाने की आवश्यकता है। पैरा। प्रधानमंत्री सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों और तमाम राजनीतिक दलों को बैठकर जनता से शांति की सामूहिक अपील करनी चाहिए। कहीं लाख इनकार करें, लेकिन सच्चाई यही है कि आज तक के हालात सामान्य नहीं है। सामान्य नागरिक से लेकर बड़े बड़े उद्योगपति तक सब बेचैन हैं। हर तरफ अविश्वास, चिंता और डर का माहौल है। देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था में सरकार नाम की जिस संस्था पर इस माहौल को दूर कर विश्वास का वातावरण बनाने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, कहीं न कहीं वही उसके पीछे आरोपों के घेरे में है। केंद्र और पश्चिम बंगाल की सरकार एक दूसरे से जो दुश्मनों जैसा व्यवहार कर रही है, उसमें देश का संघीय ढांचा लहूलुहान होता नजर आ रहा है। यह माहौल किसी एक कारण से और एक दिन में नहीं बना। यह कहना भी गलत होगा कि कोई एक राजनीतिक दल या सरकार उसके लिए जिम्मेदार है। यह पिछले तिहत्तर सालों के सब चलता है का नतीजा है। इसके लिए पक्ष और विपक्ष में जब जो हो रहा है वे सब तो है ही, स्वयं देश की जनता भी कम उत्तरदायी नहीं है। राजनीतिक दल और राजनेता तो वोटों की अपनी राजनीति को चमकाने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार रहते हैं, पर प्रश्न जनता का है कि ऐसे मौकों पर वह क्या करती है, चुप रहती है या या प्रतिक्रिया देती है। प्रतिक्रिया देने के लिए पाँच साल का इंतजार अर्थहीन है। यही सरकारों और राजनीतिक दलों पर लागू होता है। जब समस्या खड़ी हो तभी उसका समाधान होना चाहिए। पैरा। कायदे से तो कोई बात मुद्दा बने उसके पहले ही सरकार और राजनीतिक दलों को उसका एहसास होना चाहिए। उदाहरण के लिए पिछले कुछ वर्षों से बने नोटबंदी, जीएसटी और बैंकों की दुर्दशा जैसे मुद्दे यदि सब मिलकर देश के हिसाब से उन पर सोचें तो आर्थिक मंदी के आज जैसे विकट हालात नहीं बनते। यही स्थिति अब नागरिकता संशोधन अधिनियम और एनआरसी को लेकर बन गई है। राजनीति के तवे पर सब अपनी अपनी रोटियाँ पलट रहे हैं। यदि ऐसा नहीं होता तो देश के गृह मंत्री नागरिकता बिल के पास होने के पहले ही एनआरसी का पिटारा नहीं खोलते और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री संयुक्त राष्ट्र की निगरानी में जनमत संग्रह की बात नहीं करती। देर तो बहुत हुई है, पर इतनी नहीं कि हालात सुधरे नहीं जा सके। इससे पहले कि इस कानून को लागू नहीं करके राज्य और केंद्र आमने सामने हो, देश के शहर शहर में सेना बुलाने के हालात बने। प्रधानमंत्री सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों और तमाम राजनीतिक दलों को बैठकर न केवल जनता से शांति की सामूहिक अपील करनी चाहिए, बल्कि इन मुद्दों का भी सर्वे सम्मत समाधान ढूंढना चाहिए। इसके लिए राष्ट्रीय एकता परिषद जैसे कई मंच हैं जिनकी ऐसे अवसरों पर बैठक बुलाना हम सियासी कारणों से लगभग भूल चुके हैं। उम्मीद है अब तो सब वोटों की नहीं देश की सोचेंगे। Full stop.